हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय। दोस्तों ये मेरे पास में Lenovo का एकदम लेटेस्ट तड़कता भड़कता flex 5 laptop जो कि मार्केट का one of the most affordable convertible two in one laptop है और आता है Intel के लेटेस्ट इलेवन जनरेशन को प्रोसेसर के साथ में। लेकिन यहाँ पे हमें AMD के latest processors भी देखने के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जो मेरे पास में वेरिएंट है वो है i five one one three five G seven वाला, जो कि latest eleven generation i five processor है। तो इन सारी चीजों के बारे में ना गाइज हम लोग डिटेल में आगे इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज। So having said that, let's get started. तो गाइस ये बॉक्स Lenovo के Flex 5 laptop का, और इस बॉक्स को अगर हम ओपन करते हैं तो हमें मिल जाता है अपना लैपटॉप। इसको मैं यहाँ पे साइड में रखता हूँ, इसकी तरफ हम आते हैं बाद में। यहाँ पे मिलता है एक चार्जर जो कि एक पैंसठ वॉट का चार्जर है और मेरी टेस्टिंग में लगभग एक सवा घंटे में इसने Lenovo Flex 5 को फुली चार्ज कर दिया था जीरो से लेके। तो बहुत ज़्यादा क्विकली ये लैपटॉप को चार्ज कर देता है और लैपटॉप भी बड़ी बैटरी के साथ में आता है, 52.5 वाट आवर की बैटरी के साथ में आता है। तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट इस लैपटॉप को चार्ज कर देता है। इंटरेस्टिंगली यहाँ पे हमें एक एक्टिव पेन भी मिलता है, because HP Pavilion series जो कि इंडिया में आती है एक्स थ्री सिक्सटी, उसके साथ में पेन नहीं मिलता है। तो यहाँ पे ये चीज़ होना बहुत अच्छा है, because separate अगर पेन को आप परचेस करते हैं तो छः सात हज़ार के आसपास आपको पेन पड़ता है। तो Lenovo Flex 5 ने यहाँ पे इसको ऐड करा है, उसके लिए Lenovo को थम्स अप। यहाँ पे लास्टली पेपर वर्क मिल जाता है हमें, वारंटी गाइड और सेटअप इंस्ट्रक्शंस वगैरह, इसको रखते हैं साइड में। गाइस सबसे पहले बात करते हैं Flex 5 की बिल्ड क्वालिटी की और डिजाइन की। तो मेरे ख्याल से ये सबसे ज्यादा एस्थेटिक और सबसे ज्यादा पॉलिश दिखने वाला two in one convertible laptop है। यहाँ पे इस लैपटॉप के वेट की अगर मैं बात करूँ तो 1.5 किलोग्राम के वेट के साथ में आता है, जो कि बिल्कुल थोड़ा सा ज्यादा है for a 14 inch convertible laptop. अगर पवेलियन से कंपेयर करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा हैवी है। यहाँ पे डिसेंटली स्लीक है ये लैपटॉप और हाथ में पकड़ने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील दे देता है। बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करूँ तो प्लास्टिक बिल्ड के साथ में आता है, पॉलीकार्बोनेट बोलते हैं इसको, ए के ए प्लास्टिक यहाँ पे, लेकिन बिल्ड बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल सी दे देता है हाथ में। और Lenovo है तो बिल्ड क्वालिटी अच्छी होने वाली है इस लैपटॉप की। पोर्ट्स की गाइस अगर बात करते हैं तो यहाँ पे राइट साइड में मिल जाते हैं दो यूएसबी टाइप ए पोर्ट जो कि यूएसबी 3.1 को सपोर्ट करते हैं, ये भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पे full size SD card reader मिल जाता है गाइस। अगर आप कैमरा से डायरेक्टली फोटोज लेना चाहते हैं, डायरेक्टली लैपटॉप में फुल साइज कैमरा वाला कार्ड डालो और you are done. उसके बाद यहाँ पे पावर बटन हमें मिल जाता है और राइट साइड में। लेफ्ट साइड की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे पावर पोर्ट मिल जाता है जिसके थ्रू आप इस लैपटॉप को चार्ज कर सकते हैं। इंटरेस्टिंगली यहाँ पे यूएसबी टाइप सी पोर्ट के थ्रू भी आप इस लैपटॉप को चार्ज कर सकते हैं, तो ये भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। दुबई में यहाँ पे मेरे को पावर पोर्ट वाला पिन मिला, यहाँ पे यूएसबी टाइप सी मेरे ख्याल से इंडिया में Lenovo डिलीवर करता है। उसके पास में यहाँ पे गाइज इंडिकेटर है कि लैपटॉप चार्ज हो रहा है कि नहीं। एचडीएमआई पोर्ट है, ये भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पे 3.5 मिलीमीटर हेडफोन जैक है और फाइनली माइक्रोफोन है। माइक्रोफोन वगैरह सारी चीजें कैमरा वगैरह टेस्ट करेंगे गाइज आगे इस रिव्यू में। इस अपग्रेडेबिलिटी के लिए मेरे को बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में, तो यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा कि इस लैपटॉप को आप बहुत ही इजीली ओपन कर सकते हैं, इसका मदरबोर्ड वगैरह सब कुछ एक्सेस करने के लिए। लेकिन यहाँ पे इसकी रैम अपग्रेडेबल नहीं है because soldered है मदरबोर्ड के अंदर। और यहाँ पे एसएसडी जो है वो आप अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे आप पीसीआईई NVMe SSD मिल जाती है इस लैपटॉप की, जो कि बहुत ज़्यादा फास्ट है, उसके बारे में बात करेंगे आगे इस वीडियो में। लेकिन आप उसको अपग्रेड कर सकते हैं। मेरे वाले वेरिएंट में यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एसएसडी और आठ जीबी की रैम लगी है, मतलब मैं आठ जीबी की रैम को अपग्रेड नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं टू फिफ्टी सिक्स जीबी की जो एसएसडी पड़ी है उसको निकाल के दूसरी एसएसडी डाल सकता हूँ इस लैपटॉप में। डिस्प्ले की अगर बात करते हैं गाइस, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये 2-in-1 convertible laptop है, मतलब आप इसको एक लैपटॉप की तरह भी यूज कर सकते हैं और एक टैबलेट की तरह भी यूज कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको फ्लैक्स करेंगे आपको स्क्रीन पे एक पॉपअप मिल जाएगा इसको टैबलेट मोड के अंदर एंटर करने का। अगर नहीं मिलता है तो बहुत ही ईजिली आप यहाँ पे जाके टैबलेट मोड इनेबल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने कर दिया। यहाँ पे गाइज हिंज मैं कहूँगा कि इस बार Lenovo ने इंप्रूव कर दी है। लास्ट जनरेशन का जो flex 5 मैंने रिव्यू करा था उसकी हिंज मेरे को थोड़ी सी लूज लग रही थी और I don't know कि मेरे मेरे ही वाले वर्जन के साथ में ऐसा कुछ था, लेकिन यहाँ पे हिंज मेरे को बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल लग रही है और मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म में ये हिंज बहुत ज़्यादा अच्छी चलने वाली है। बात करते हैं अगर कीबोर्ड की गाइस, तो जैसे कि मैं एक टैबलेट मोड में हूँ, मैंने कुछ इस तरह पकड़ा हुआ है तो ऑफकोर्स कीज यहाँ पे दब रही है, लेकिन अच्छी बात यह है कि जैसे ही आप टैबलेट मोड में जाते हैं या फिर फ्लेक्स कर लेते हैं इस लैपटॉप को, ये लैपटॉप उसको ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर देता है और डिसेबल कर देता है आपके कीबोर्ड को, तो आप बहुत ही ईजिली सीमलेसली यूज कर सकते हैं इसकी टच फंक्शनैलिटी को। यहाँ पे पेन भी इंटरेस्टिंगली प्रोवाइडेड है आपको बॉक्स के अंदर ही, जिसके अंदर मैंने बैटरी डाल दी है, बैटरी के साथ ही पेन चलता है। उसके बाद आप यहाँ पे इसको बहुत ही ईजिली यूज कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा गाइज रिस्पॉन्सिव है पेन। सॉरी मैं स्टार्ट स्क्रीन में ही हूँ, तो बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है ये पेन, जैसे कि आप देख सकते हैं। और कुछ भी अगर ड्रॉ करना है आपको, अगर आप स्टूडेंट है, नोट टेकिंग करनी है, तो आप इसको बहुत इजीली यूज कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। एक्टिव पेन है, छः सात हज़ार की इसकी सेपरेटली कॉस्ट है गाइज इंडिया में, तो बहुत अच्छे से ये पेन भी वर्क करने वाला है यहाँ पे। एंड टैबलेट मोड में है तो यहाँ पे आपको टैबलेट मोड के ही कुछ स्पेसिफिक फीचर्स मिल जाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपको कुछ सर्च करना है तो आपको कीबोर्ड खोलने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करो और यहाँ पे आपका आ जाएगा। उसने वन नोट समझा जो मैंने लिखा उसको। एनीवेज आप इसको यहाँ पे हटा सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिवली और एफिशिएंटली ये पेन वर्क करता है, बहुत ही अच्छा एक सॉल्यूशन है। डिस्प्ले की गाइस अगर बात करते हैं तो 14 इंच की हमें फुल एचडी डिस्प्ले मिल जाती है। जो यहाँ पे रिजोल्यूशन है ना गाइस, वो डिपेंड करता है आप कौन सा वर्जन ले रहे हैं। यहाँ पे जो मेरे पास में वर्जन है वो आता है फुल एचडी रिजोल्यूशन के साथ में। हालांकि अगर आप इंडिया में हैं और आप इस लैपटॉप को परचेस करना चाहते हैं तो मैं इसी सेम लैपटॉप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो डिस्प्ले ना गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिसेंट है इस लैपटॉप के प्राइस के हिसाब से। यहाँ पे एक वीडियो चला के देख लेते हैं और साथ ही साथ मैं आपके साथ स्पेसिफिकेशन और मेरी टेस्टिंग में जो स्कोर्स निकल के आए डिस्प्ले के वो शेयर कर देता हूं। तो ये डिस्प्ले आती है 280 निट्स की ब्राइटनेस के साथ में मैक्सिमम। तो अगर आप इंडोर्स में यहाँ पे लैपटॉप को बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे, आउटडोर्स में जाएंगे, सनलाइट में जाएंगे, तो मेरे ख्याल से विजिबिलिटी इश्यूज आपको इस डिस्प्ले के साथ फेस करने पड़ सकते हैं। यहाँ पे डिस्प्ले की अगर एसआरजीबी की बात करूं तो 75% का एसआरजीबी मिल जाता है इस डिस्प्ले के साथ में, और यहाँ पे 50% का D C I P three colour gamut देखने के लिए मिल जाता है। तो एक डिसेंट डिस्प्ले है, बेस्ट नहीं है किसी लैपटॉप में, लेकिन डिसेंट डिस्प्ले है बिकॉज फ्लैगशिप्स वगैरह आप लेते हैं बेसिकली तो वहाँ पे हमें हंड्रेड परसेंट का एस आर जी बी मिलता है, इसको उससे कंपेयर नहीं कर सकते। प्राइस के हिसाब से बहुत ज़्यादा डिसेंट डिस्प्ले मिल रही है आपको गाइज। और स्पीकर की अगर बात करते हैं, डिस्प्ले की बात कर ही लिए तो, तो यहाँ पे मैं अपनी ही एक वीडियो आपको चला के दिखा देता हूँ फुल वॉल्यूम में। यहाँ पे डॉल्बी स्पीकर्स के साथ में आता है ये लैपटॉप, बहुत ही अच्छी ऑडियो प्रोवाइड करा देता है। मैं इस लैपटॉप को बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे को बिल्कुल भी कंप्लेन नहीं है स्पीकर के रिगार्डिंग। यहाँ पे दो फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स मिल जाते हैं जो कि डॉल्बी के थ्रू ट्यून करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉल्बी ऑडियो लिखा हुआ है यहाँ पे। ओके।
Xiaomi का एकदम लेटेस्ट तड़कता भड़कता Mi Mix Fold smartphone। दोस्तों इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाला हूँ कैमरा रिव्यू इसी स्मार्टफोन के बारे में, जहाँ पे हम बेसिकली ज्यादा फोकस रहेंगे इसके लिक्विड लेंस के ऊपर, because H M two sensor जो यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है वो बहुत सारी वीडियोस में मैं कवर कर ही चुका हूँ और भी बहुत सारी वीडियोस इंटरनेट पे अवेलेबल है। लिक्विड लेंस के बारे में जानना यहाँ पे बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो कैमरा सेंसर्स की अगर बात करें, ट्रिपल कैमरा सेंसर के साथ में आ जाता है यहाँ पे।
तो गाइस मल्टीमीडिया के लिए आपने देखा कि इस लैपटॉप के जो स्पीकर्स है वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और डिस्प्ले यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी है फॉर इट्स प्राइस। इसी डिस्प्ले के ऊपर यहाँ पे मिल जाता है एक कैमरा लगा हुआ और इसकी क्वालिटी यहाँ पे मैं आपको रियल टाइम दिखा देता हूँ। हालांकि मैं इस लैपटॉप को बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ तो मैंने कैमरा भी टेस्ट करा है, बहुत ही एवरेज सी पिक्चर और वीडियो क्वालिटी निकाल के दे देता है ये कैमरा। लैपटॉप्स में ना इसी कुछ तरह की हमें वीडियो और, और पिक्चर क्वालिटी मिल जाती है। मैं यहाँ पे अपील करना चाहूँगा लैपटॉप मैन्युफैक्चरर्स से कि यहाँ पे इंप्रूव करें, लैपटॉप्स के अंदर भी अच्छा कैमरा डाला जा सकता है, कुछ ज़्यादा कॉस्ट ऐड नहीं होगी आपकी प्रोडक्शन पे, तो उसको ज़रूर से डाल सकते हैं। माइक्रोफोन भी यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में लगा हुआ है बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, आपकी ऑडियो बहुत अच्छे से पिक कर लेता है यहाँ पे। उसके नीचे गाइज यहाँ पे लगा हुआ है ये कीबोर्ड, और इस कीबोर्ड की अगर मैं बात करूँ ना गाइज तो थिंकपैड्स में ना lenovo बहुत ज़्यादा अच्छा की ट्रेवल डालता है। यहाँ पे की ट्रेवल हमें इस कीबोर्ड के साथ में बहुत ज़्यादा कम देखने के लिए मिला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। लेकिन मजे की बात यह है कि गाइस यहाँ पे जो टेक्टाइल फीलिंग आती है ना इस कीबोर्ड के साथ में वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और यहाँ पे हमें बैकलाइट भी मिल जाता है, तो इस प्राइस में ना यहाँ पे बैकलाइट मिलना बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। ये लैपटॉप आई थ्री वर्जन आप मुश्किल से पैंतालीस हज़ार इंडियन रुपीज़ में परचेस कर सकते हैं, उसके अंदर भी हमें यहाँ पे बैकलाइट देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो लेवल की ब्राइटनेस दे रखी है, तो यहाँ पे एवरेज ब्राइटनेस और यहाँ पे मैक्सिमम ब्राइटनेस पर चला जाएगा। अकॉर्डिंग टू योर कंफर्ट आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, किसी भी एनवायरनमेंट में हैं आप तो। और यहाँ पे मैं आपको कुछ रियल टाइम लाइव टाइप करके दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको मालूम पड़ जाएगा कि किस तरह से ये कीबोर्ड वर्क कर रहा है। और एक्यूरेसी गाइस बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है टाइपिंग की, इस कीबोर्ड में टाइप करने से बहुत ज़्यादा टेक्टाइल फीलिंग दे रहा है। और एक एक की प्रेस जो मैं कर रहा हूँ वो मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छे से मालूम पड़ रहा है कि हाँ मतलब कीज लाइक हो गई है प्रेस। This is a तो गाइस कीबोर्ड जैसे कि आपने देखा कि की ट्रेवल की बस कमी है, उसके अलावा यहाँ पे ये keyboard one of the best है किसी भी mid-range laptop में। इस परफॉर्मेंस की हम बात करते हैं इस लैपटॉप की, तो यहाँ पे जो वर्जन मेरे पास में है वो आता है Intel Core i5 11 generation processor के साथ में, जो कि Intel का Core i5 1135G7 processor. यहाँ पे Intel के आयरिस XE ग्राफिक कार्ड मिल जाते हैं। इन दोनों ही की बात करूँ पर्टिकुलर में तो यहाँ पे i5 11 generation हमें 20% ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करा देता है as compare to the last generation 10 generation. यहाँ पे आयरिस XE ग्राफिक कार्ड हमें लास्ट जनरेशन के आयरिस प्लस ग्राफिक कार्ड से दो गुना ज्यादा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करा देता है। तो परफॉर्मेंस वाइज ना गाइस यहाँ पे बहुत ज्यादा इनक्रेडिबल काम करा है Intel ने, और यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन इस प्रोसेसर के साथ में बहुत ज्यादा अच्छा करा है Lenovo ने। यहाँ पे आप स्कोर देख सकते हैं गीकबेंच 5 के सिंगल कोर में यहाँ पे 1328 का निकल के आया वल्कन स्कोर, यहाँ पे 2714 निकल के आया मल्टी कोर में। तो ये बहुत ही एक डिसेंट स्कोर है गाइस। आठ जीबी की यहाँ पे रैम है मेरे वाले वेरिएंट में। सिर्फ प्रोसेसर ही इस लैपटॉप की जो स्टोरेज है ना वो भी यहाँ पे बहुत ज्यादा फास्ट है और रैम भी बहुत ज्यादा फास्ट है। यहाँ पे दो सौ छप्पन जीबी की हमें एसएसडी मिल जाती है वेस्टर्न डिजिटल की, यहाँ पे लगी हुई PCIe NVMe SSD यहाँ पे मिल जाती है। बहुत ज्यादा फास्ट है गाइस, बिल्कुल स्नैपी यहाँ पे वर्क कर रही है। उसके बाद गाइस प्रोसेसर की और बात करते हैं तो ये एक्चुअली एक 10 नैनोमीटर का प्रोसेसर है जो कि बैटरी लाइफ के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। दस मतलब जितने ज्यादा कम नैनोमीटर होते हैं उतनी ज्यादा बैटरी लाइफ अच्छी होती जाती है, ये एक बेसिक रूल है यहाँ पे प्रोसेसिंग का। और इसी सब के चलते यहाँ पे ये लैपटॉप बहुत डिसेंट बैटरी लाइफ हमें प्रोवाइड करता है। डिसेंट नहीं, मैं कहूंगा कि one of the best on any convertible laptop. यहाँ पे बहुत देर से इस लैपटॉप को यूज कर रहा हूँ गाइस, लगभग 100% चार्ज करा था, अभी मेरे ख्याल से 2 घंटे हो गए होंगे यूज कर रहा हूँ, 70% के आसपास ही गिरी है बैटरी लाइफ। अभी भी गाइस यहाँ पे बता रहा है विंडोज की 6 आवर्स 51 मिनट्स और चलेगा ये लैपटॉप। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी अच्छी बैटरी लाइफ यहाँ पे प्रोवाइड कराई है। लास्ट ईयर मैंने रिव्यू करा था flex 5 को जो कि 10 जनरेशन प्रोसेसर के साथ में आता था, तो यहाँ पे मेरे को 5 घंटे की बैटरी लाइफ मिला करती थी। इस बार गाइस काम और ज्यादा अमेजिंग कर दिया है, बैटरी लाइफ और ज्यादा अच्छी कर दी है इसी लैपटॉप के साथ।
तो दोस्तों ये था Lenovo का latest Flex 5 laptop with Intel's latest 11 generation Core i5 processor. Guys मुझे स्ट्रांगली लगता है कि ये mid-range प्राइस सेगमेंट में इंडिया में बेस्ट लैपटॉप है। अगर आपको एक कन्वर्टेबल चाहिए तो भी, और अगर आपको एक नॉर्मल लैपटॉप चाहिए तो भी। यहाँ पे हमें एक एवरेज डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है इस प्राइस के हिसाब से, बहुत अच्छी डिस्प्ले है। और यहाँ पे हमें कीबोर्ड भी बहुत ज्यादा अच्छा देखने के लिए मिल जाता है विद बैकलाइट। यहाँ पे बेस्ट इन क्लास परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाती है with the latest processor. AMD भी लेते हैं तो भी, Intel लेते हैं तो भी। यहाँ पे जो डिजाइन है वो बहुत ज्यादा एस्थेटिक है इस लैपटॉप की। बैटरी लाइफ गाइस अमेजिंग है, मतलब इस प्राइस सेगमेंट में आपको 6-7 घंटे इजीली ये लैपटॉप बैटरी लाइफ दे देगा। और नॉर्मल यूजेज अगर एडिटिंग वगैरह भी करते हैं तो 5 घंटे 4 घंटे कहीं नहीं गए इस लैपटॉप के साथ में, जो कि एक बहुत अच्छी बैटरी लाइफ है अगर आप एक लैपटॉप की बात करते हैं तो। और यहाँ पे Lenovo ने हमें ये पेन भी प्रोवाइड करा दिया है inside the box, because HP Pavilion में इंडिया में नहीं आता है पेन बॉक्स के अंदर आपका। यहाँ पे सॉल्यूशन है वो ज्यादा यूनिवर्सल तो नहीं है और बिल्कुल फ्लेक्सिबल नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको बहुत ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है इसको बाहर निकलने के लिए।
और मुझे ऐसा लगता है कि लॉन्ग टर्म में यूएसबी को इफेक्ट ना करे जो यूएसबी पोर्ट है, तो ये प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं है, बट अगेन आपको पेन मिलता है बॉक्स के अंदर, तो ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। तो गाइस अगर आप इंडिया में इस लैपटॉप को परचेज करना चाहते हैं तो आप Amazon के थ्रू इस लैपटॉप को इंडिया में परचेज कर सकते हैं। AMD और Intel दोनों ही वर्जन के लिंक यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, और अगर आप उस लिंक से इस लैपटॉप को परचेज करते हैं तो इस चैनल को ग्रो होने में मदद होगी without costing you any extra money. And with that said, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद होगी गाइस। और अगर कोई वीडियो पसंद आई हो तो आप आगे भी इसी टाइप की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। एंड देन मैं आपसे मिलता हूं अपनी अगली वीडियो में।